खास कारिकरम में आम लोगों के जजबे की कहानिया देखिए मेरे साथ गुड ड्यूज जजबा इंडिया का मेरे प्यारे देश्वासियों नमस्कार मन की बात में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है जुलाय का महिना यानि मौनसुन का महिना बारिश का महिना बिते कुछ दिन प्राकृतिक आपदाओं के कारण चिन्ता और परेशानी से भरे रहे है यमुना समेत कई नदियों में बाड से कई इलाकों में लोगों को तकलीफ उठाने पड़ी है पहडी इलाकों में भुस्खलन की घटनाएं भी हुई है इसी दवरान देश के पस्चिमी हिस्से में कुछ समय पूर्व गुजरात के इलाकों में बीपर जॉय साइक्लोन भी आया लेकिन साथियों इन आपदाओं के बीच हम सब देश वाश्यों ने फिर दिखाया है कि सामोहिक प्रयास की ताकत क्या होती है स्थानिय लोगों ने हमारे एंडिया अरब के जवानों ने स्थानिय प्रशाशन के लोगों ने दिन रात लगा कर ऐसी आपदाओं का मुकाबला किया है किसी भी आपदा से निपटने में हमारे सामर्थ और समसाधनों के भूमिका बड़ी होती है लेकिन इसके साथ ही हमारी सम्वेदन सिल्टा और एक दूसरे का हाथ थामने की भावना उतनी ही एहम होती है सर्वजन हिताय की यही भावना भारत की पहचान भी है और भारत की ताकत भी है साथियों बारिस का यही समय ब्रुक्षा रोपण और जल्ण सवरक्षन के लिए भी उतना ही जरूरी होता है आजादी के अमरुत महोसव के दुरवान बने साट जार से ज़्यादा अमरुत सर्ववरों में भी रोणक बढ़ गई है अभी पचास हजार से ज़्यादा अमरुत सर्ववरों को बनाने का काम चल भी रहा है हमारे देशवासी पूरी जागरुक्ता और जिम्मेदारी के साथ जल्ण सवरक्षन के लिए नए नए प्रहास कर रहे है आपको याद होगा कुछ समय पहले मैं एमपी के शडूर गया था वहां मेरी मुलाकात पकरिया गाउं के आदिवसी भाई भेनों से हुई थी वहीं पर मेरी उनसे प्रकृती और पानी को बचाने के लिए भी चर्चा हुई थी अभी मुझे पता चला है कि पकरिया गाउं के आदिवसी भाई भेनों ने इसे लेकर काम भी शुरू कर दिया है यहां प्रशासन की मदद से लोगों ने करी सों कुओं को बारिस का पानी अब इन कुओं में जाता है और कुओं से ये पानी जमीन के अंदर चला जाता है इससे इलागे में भू जलस्तर भी दिरे दिरे सुधरेगा अब सभी गाउंवालों ने पूरे ख्षेत्र के करीब करीब आँट सो कुए को रिचार्च के लिए उप्योग में लाने का लक्ष बनाया है ऐसी ही एक उत्सावर्दक खबर यूपी से आई है कुछ दिन पहले उत्तर प्रदेश में एक दिन में तीस करोड पैड लगाने का रेकॉर्ड बनाया गया है इस अभियान की शुरुवात राज्य सरकार ने की उसे पूरा वहां के लोगों ने किया ऐसे प्रयास जन भागीदारी के साथ साथ जन जागरण के भी बड़े उदारण है मैं चाहूंगा कि हम सब भी पैड लगाने और पानी बचाने के इन प्रयासों का हिस्सा बने मेरे प्यारे देश भाज्यों इस समय सावन का पवित्र महिना चल रहा है सदास्यु महदेव की साधना आरात्ना के साथ ही सावन हर्याली और खुश्यों से जुड़ा होता है इसलिए सावन का अध्यत्मिक के साथ ही सांस्कृतिक द्रश्टिकोंड से भी बहुत महत्परा है सावन के जूले, सावन की महदी, सावन के उत्सव यानि सावन का मतलब ही आनन्द और उल्लास होता है साथियों हमारी इस आस्था और इन परंपराओं का एक पक्ष और भी है हमारे ये पर्व और परंपराएं हमें गतिशिल बनाते हैं सावन में सिव आरादना के लिए कितने ही भक्त कावर यात्रा पर निकलते हैं सावन की वज़े से इन दिनों बारा जोत लिंगों में भी खूब सरद्धालू पहुँच रहे हैं आपको ये जानकर भी अच्छा लगेगा कि बनारस पहुँचने वाले लोगों की संख्या भी रिकॉर्ड तोड रही हैं अपकाशी में हर साल दस करोड से भी जादा परियतक पहुच रहे हैं अयुद्या, मतुरा, उज्जेन जैसे तिर्थों पर आने वाले स्रद्धालू की संख्या भी तेजी से बढ़ रही है इससे लाखों गरीबों को रोजगार मिल रहा है, उनका जीवन यापन हो रहा है ये सब हमारे सांस्कृतिक जन जागरण का परणाम है इसके दर्शन के लिए अब तो पूरी दुनिया से लोग हमारे तिर्थों में आ रहे हैं मुझे ऐसे ही दो अमेरिकन दोस्तों के बारे में पता चला है जो कैलिफोनिया से यहां अमरनात यात्रा करने आये थे इन विदेशी महमानों ने अमरनात यात्रा से जुड़े स्वामी विवेकानन के अनुभावों के बारे में कहीं सुना था उससे उन्हें इतनी प्रिणा मिली कि खुद भी अमरनात यात्रा करने आ गए यही से भगवान भोले नात का आशिरवाद मानते हैं यही भारत की खास्चियत है कि सबको अपनाता है सबको कुछ न कुछ देता है ऐसी ही एक फ्रेंच मुल्क की महिला है शारलोट शोपा बीते दिनों जब मैं फ्रांस गया था तो इन से मेरी मुलाकात हुई थी शारलोट शोपा एक योगा प्रक्टिशनर है योगा टीचर है और उनकी उम्र सो साल से भी ज़्यादा है वो सेंचुरी पार कर चुकी है वो पिछले चालिस साल से योग प्रक्टिश कर रही है वो अपने स्वास्त और सो साल की इस आयू का स्रे योग को ही देती है वो दुनिया में भारत के योग विज्यान और इसकी ताकत का एक प्रमुक चहरा बन गई है इन से हर किसी को सिखना चाहिए हम न केवल अपनी विरासत को अंगीकार करें बलकि उसे जिम्मेदारी के साथ विश्व के सामने प्रस्तूत भी करें और मुझे खुशी है कि ऐसा ही एक प्रयास इन दिनों उज्जेन में चल रहा है यहां देश भर के अठारा चित्रकार पुरानवपर आधारित आकरसक चित्रकथाएं बना रहे हैं यह चित्र, बुंदी शैली, नातद्वारा शैली, पहाडी शैली और अपभ्रोश शैली जैसी कई विशिष्ट शैलियों में बनेंगे इन्हें उज्जेन के त्रिवेडी संग्राले में प्रदर्सित किया जाएगा यानि कुछ समय बाद जब आप उज्जेन जाएंगे तो महाकाल महालोग के साथ-साथ एक और दिव्यस्थान के आप दर्शन कर सकेंगे साथियों, उज्जेन में बन रही इन पेंटिंग्स के बात करते हुए, मुझे एक और अनोखी पेंटिंग के आद आ गई है ये पेंटिंग्स राजकोट के एक आर्टिस्ट प्रभाद सिंग मोडभाई बरहाड जी ने बनाई थी ये पेंटिंग्स छत्रपती वीर सिवाजे महाराज के जीवन के एक प्रसंग पर आधारित थी आर्टिस्ट प्रभाद बाई ने दर्शाया था कि छत्रपती सिवाजे महाराज राज्या भिशेक के बाद अपनी कुल्देवी तुल्जा माता के दर्शन करने जा रहे थे तो उस समय क्या माहूर था अपनी परंपराओं अपनी धरोहरों को जीवन रखने के लिए हमें उन्हें सहजना होता है उन्हें जीना होता है उन्हें अगली पीजी को सिखाना होता है मुझे खुशी है कि आज इस दिशा में अनेकों प्रयास हो रहे हैं मेरे प्यारे देश वास्यों, कई बार जब हम ecology, flora, phona, biodiversity जैसे सब्द सुनते हैं तो कुछ लोगों को लगता है कि ये तो specialized subject है, इन से जुड़े expert के विशय है, लेकिन ऐसा नहीं है अगर हम बाकई प्रक्रती प्रेम करते हैं, तो हम अपने छोटे छोटे प्रयास्वों से भी बहुत कुछ कर सकते हैं तमिलनाडु में वाड़ा बल्ली के एक साथी है सुरेश रागवन जी रागवन जी को painting का शोक है, आप जानते हैं, painting कला और केनवा से जुड़ा काम है लेकिन रागवन जी ने ताय किया कि वो अपनी paintings के जरिये, पेड, पौधों और जीव जनतों की जानकारी को समुरुक्षित करेंगे वो अलग-अलग फ्लोरा और फोना की paintings बना कर उनसे जुड़ी जानकारी का documentation करते हैं वो अब तक दर्जनों ऐसे चिडियाओं की, पशूओं की, और शीट्स की paintings बना चुके हैं जो विलुप्त होने की कगार पर है कला के जरिये, प्रकृति की सेवा करने का ये उधारन वाकई अध्भूत है मेरे पैरे देश भाचियों, आज मैं आपको एक और दिल्चस्प बात भी बताना चाहता हूँ कुछ दिन पहले, सोशल मिडिया पर एक अध्भूत क्रेज दिखा अमेरिका ने हमें सो से जादा दुरलब और प्राचिन कलाकृतिया वापस लवटाई है इस खबर के सामने आने के बाद, सोशल मिडिया पर इन कलाकृतियों को लेकर खुब चर्चा हुई युवाओं में अपनी विरासत के प्रतिगर्व का भाव दिखा भारत लवटी ये कलाकृतिया डाई हजार साल से लेकर डाई सो साल तक पुरानी है आपको यह भी जानकर खुशी होगी कि इन दुरलब चीजों का नाता देश के अलग-अलग शेत्रों से है ये टेरकोटा, स्टोन, मेटल और लकडी के इस्तमाल से बनाई गई है इन में से कुछ तो ऐसी है जो आपको आश्री से भर देगी आप इने देखेंगे तो देखते ही रह जाएंगे इन में ग्यारवी सताबी का एक खुबसुरत सेंड, स्टोन, स्कल्प्चर भी आपको देखने को मिलेगा इन रुत्य करती हुई एक अफसरा की कलाकृती है जिसका नाता मद्दप्रदेश से है चोल यूग की कई मुर्तियों भी इन में सामिल है देवी और भगवान मुर्गन की प्रतिमाय तो बाहरवी सताब्दी की है और तमिल नाडू की वैभव साली संस्कृति से जुड़ी है भगवान गणेश की करीब एक हजार वर्ष पुरानी कांसे की प्रतिमा भी भारत को लवटाई गई है ललितासन में बैठे उमा महेश्वर की एक मुर्ति ग्यारवी सताब्दी की बताई जाती है जिसमें वे दोनों नंदी परासिन है पत्थरों से बनी जेन तिर्थरकरों की दो मुर्तियां भी भारत वापिस आई है भगवान सुर्यदेव की दो प्रतिमाय भी आप मन मोह लेंगी इन में से एक सेंस्टोन से बनी है वापस लोटाई गई चीजों में लकडी से बना एक पैनल भी है जो समुद्र मंथन की कथा को सामने लाता है सोलवी सत्रवी सदी के इस पैनल का जुडाव दक्षिन भारत से है साथियों यहां मैंने तो बहुत कभी नाम दिये है जब की देखे तो यह लिष्ट बहुत लंबी है मैं अमरीकी सरकार का अभार करना चाहूंगा जिनोंने हमारी इस बहुमुल्य विरासत को लोटाया है 2016 और 2021 में भी जब मैंने अमेरिका की यातर की थी तब भी कई कलाकुर्तिया भारत को लोटाई गई थी मुझे विश्वास है कि ऐसे प्रयासों से हमारी सांसकुर्तिक धरोहरों की चोरी रोकने को इस बात को लेकर के देश भर में जागरूता बढ़ेगी इससे हमारी समर्द विरासत से देश्वासों का लगाओ भी और गहरा हुदा मेरे प्यारे देश्वासियों देव भूमी उत्राखन की कुछ माताओं और बहनों ने जो पत्र मुझे लिखे हैं वो भावुक कर देने वारे हैं उन्होंने अपने बेटे को अपने भाई को खूब सारा आशिरवात दिया है उन्होंने लिखा है कि उन्होंने कभी कलपना भी नहीं की थी कि हमारी सांसकुर्दिक धरोहर रहा भोजपत्र उनकी आजिविका का साधन बन सकता है आप सोच रहे होंगे कि या पुरा माजरा है क्या साथियों तो मुझे ये पत्र लिखे हैं चमोली जिले की नीती माना गाटी की महलाओने ये वो महला हैं जिन्होंने पिछले साल अक्तूबर में मुझे भोज पत्र पर एक अनूठी कलाकृती भेंट की थी ये उपहार पाकर मैं भी बहुत अभीबूत हो गया आखिर हमारे हां प्राचीनकार्ट से हमारे शास्त्र और ग्रंत इनी भोज पत्रों पर सहजे जाते रहे हैं महाभारत भी तो इसी भोज पत्र पर लिखा गया था आदेव भूमी की ये महलाए इस भोज पत्र से बेहद ही सुन्दर-सुन ने बना रही है माना गाउं की यात्रा के दोरान मैंने उनके इस यूनिक प्रयास की सरहना की थी मैंने देव भूमी आने वाले परियटकों से अपील की थी को यात्रा के दोरान जादा से जादा लोकल प्रोडक्स खरीदे इसका वहां बहुत असर हुआ है आज बोज पत्र के उत्पादों को यहां आने वाले तिर्थ्यात्री काफी पसंद कर रहे हैं और इसे अच्छे दामों पर खरीद भी रहे हैं बोज पत्र की है प्राचिन विरासत उत्राखंड की महिलाओं के जीवन में खुशाली के नए-नए रंग भर रही है मुझे यह जानकर भी खुशी हुई है कि भोज पत्र से नए-नए प्रोडक्ट बनाने के लिए राज सरकार महिलाओं को ट्रेनिंग भी दे रही है राज सरकार ने भोज पत्र की दुर्लब पजातियों को समरक्षित करने के लिए भी अभ्यान शुरू किया है जिन खेत्रों को कभी देश का आखरी छोर माना गया था उन्हें अब देश का प्रथम गाउं मानकर विकास हो रहा है यह प्रयास अपनी परंपरा और संस्कृति को संजोने के साथ आर्थिक तरक्षिका भी जर्या बन रहा है मेरे पहरे देश भात्षियों मन की बात में मुझसे इस बार काफी संख्या में ऐसे पत्र भी मिले हैं जो मन को भूत ही संतोस देते हैं यह चिठ्थी उन मुस्लिम महलाओं ने लिखी है जो हाल ही में हज यात्रा करके आई है उनकी यात्रा कई माइनों में बहुत खास है यह वो महलाएं हैं जिनों ने हज की यात्रा बिना किसी पुरुस सहयोगी या महरम के बिना पुरी की है और यह संख्या सो पचास नहीं बलकी चार हजार से जादा है यह एक बड़ा बड़लाव है पहले मुस्लिम महलाओं को बिना महरम हज करने की इजाजत नहीं थी मैं मन की बात के माध्यम से सौधी अरब सरकार का भी रदय से आभार व्यक्त करता हूं बिना महरम हज पर जा रही महलाओं के लिए खास तोर पर विमेन कोडिनेटर्स नियुक्ति की गई थी साथियों बीते कुछ वर्सों में हज पॉलिस में जो बड़लाओं किये गए हैं उनकी भरपूर सराना हो रही है हमारी मुस्लिम माताओं और बहनों ने इस बारे में मुझे काफी कुछ लिखा है अब ज्यादा से ज्यादा लोगों को हज पर जाने का मौका मिल रहा है हज यात्रा से लोटे लोगों ने विशेशकर हमारी माताओं बहनों ने चिठ्थी लिखकर जो आशिरवात दिया है वो अपने आप में बहुत प्रेरक है मेरे प्यारे देशवासियों जम्मु कश्मीर में मुजिकल नाइट्स हो हाई एल्टिटूर में बाइक रेलीज हो चन्रिगड के लोकल क्लब हो और पंजाब में धेर सारे स्पॉर्ट्स ग्रुप्स हो यह सुनकर लगता है एंटरेंडमेंट की बात हो रही है एडवेंचर की बात हो रही है लेकिन बात कुछ और है यह आयोजन एक कॉमन कॉज से भी जुड़ा हुआ है और यह कॉमन कॉज है ड्रक्स के खिलाब जागरुकता अभ्याँ जम्मु कश्मीर के युवाओं को ड्रक्स से बचाने के लिए कई इनोवेटिव प्रयास देखने को मिले हैं यहां मुजिकल नाइट बाइक रेली जैसे कारिकम हो रहे हैं चंडिगर में इस मैसेज को स्प्रेड करने के लिए लोकल क्लब्स को इससे जोड़ा गया है वे इन्हें बादा क्लब्स कहते हैं वादा या नहीं विक्टरी अगेंस्ट ड्रग्स एब्यूस पंजाब में कई स्पॉर्ट्स ग्रूप्स भी बनाए गए हैं जो फिटनेस पर धान देने और नशा मुक्ति के लिए एवरनेस केम्पेंच चला रहे हैं नशे के खिलाब अभ्यान में युवाओं की बढ़ती भागीदारी बहुत उत्सा बढ़ाने वारी है ये प्रयास भारत में नशे के खिलाब अभ्यान को बहुत ताकत देते हैं हमें देश की भावी पीडियों को बचाना है तो उन्हें ड्रक्स से दूर रखना ही होगा इसी सोच के साथ 15 अगस्त 2020 को नशा मुक्त भारत अभ्यान की सुर्वाद की गई थी इस अभ्यान से 11 करोड से जानदा लोगों को जोड़ा गया है दो हफ्ते पहले ही भारत ने ड्रक्स के खिराब बहुत बड़ी कारवाई की है ड्रक्स की करीब डेड़ लाक किलो की खेप को जब्त करने के बार उसे नश्ट कर दिया गया है भारत ने 10 लाक किलो ड्रक्स को नश्ट करने का अनोखा रिकॉर्ड भी बनाया है इन ड्रक्स की कीमत बारा हजार करोड रुपे से भी जादा थी मैं उन सभी की सरहना करना चाहूंगा जो नशा मुक्ति के इसे नेक अभ्यान में अपना योगदान दे रहे हैं न से की लत न सिर्फ परिवार बल्कि पूरे समाज के लिए बड़ी परिशानी बन जाती है ऐसे में ये खत्रा हमेशा के लिए खत्म हो इसके लिए जरूरी है कि हम सब एक जुठ होकर इस दिशा में आगे बड़े मेरे प्यारे देशवाचियों जब बात ड्रक्स और युवापीडी की हो रही है तो मैं आपको मद्य प्रदेश के एक इंस्पाइरिंग जर्नी के बारे में भी बताना चाहता हूँ ये इंस्पाइरिंग जर्नी है मीनी ब्राजिल की आप सोच रहे होंगे कि मद्य प्रदेश में मीनी ब्राजिल कहां से आ गया यही तो ट्विष्ठ है MPK शड़ोर में एक गाउं है विचारपूर विचारपूर को मीनी ब्राजिल कहा जाता है मीनी ब्राजिल इसलिए क्योंकि ये गाउं आज फुटबॉल के उभरते सितारों का गड़ बन गया है जब कुछ हपते पहले मैं शड़ोर गया था तो मेरी मुलाकाथ वहां ऐसे बहुत सारे फुटबॉल खिलाडियों से हुई थी मुझे लगा कि इस बारे में हमारे देश वाज़ों को और खास कर युवा साथियों को जुरूर जानना चाहिए साथियों विचारपूर गाउं के मीनी ब्राजिल बनने की आत्रा दो ढ़ाई दसक पहले शुरू हुई थी उस दोरान विचारपूर गाउं अवैद सराप के लिए बद्लाम था नशे की गिर्प्त में था इस माहोल का सबसे बड़ा नुक्सान यहां के युवाओं को हो रहा था एक पूरवर नेशनल प्लेयर और कोच रईस एहमत ने इन युवाओं की प्रतिभा को पहचाना रईस जी के पास संसाधन ज्याता नहीं थे लेकिन उन्होंने पूरी लगन से युवाओं को फुटबॉल सिखाना शुरू किया कुछ साल के भीतर ही यहां फुटबॉल इतनी पॉपिलर हो गई कि विचारपूर गाओं की पहचान ही फुटबॉल से होने लगी अब यहां फुटबॉल क्रांती नाम से एक प्रोग्रेम भी चल रहा है इस प्रोग्राम के तहट इवाओं को इस खेल से जोड़ा जाता है और उन्हें ट्रेनिंग दी जाती है ये प्रोग्राम इतना सफल हुआ है कि विचार पूर से नेशनल और स्टेट लेवल के 40 से ज़्यादा खिलाडी निकले हैं ये फुटबल क्रांती अब धीरे धीरे पूरे शेत्र में फेल रही है सहडोल और उसके आसपास के काफी बड़े इलाके में 1200 से ज़्यादा फुटबल क्लब बन चुके हैं यहां से बड़ी संख्या में ऐसे खिलाडी निकल रहे हैं जो नेशनल लेवल पर खेल रहे हैं फुटबॉल के कई बड़े पुर्व खिलाडी और कोच आज यहां युवाओं को ट्रेनी दे रहे हैं आप सोचिए एक आदिवासी इलाका जो अवैद सराब के लिए जाना जाता था नश्य के लिए बदनाम था वो अब देश की फुटबॉल नरसरी बन गया है इसलिए तो कहते हैं जहां चाह वहां राह हमारे देश में प्रतिभाओं की कमी नहीं है जरुरत है तो उन्हें तलाशने की और तराशने की इसके बाद यही युवाओं देश का नाम रोशन भी करते हैं और देश की विकास को दिशा भी देते हैं मेरे प्यारे देश भास क्यों आजादी के 75 साल पूरे होने के अउसर पर हम सभी पूरे उत्सा से अमरित महोत्सों मना रहे हैं अमरित महोत्सों के दोरान देश में करीब करीब दो लाग कारकमों का आयोजन किया गया है ये कारकम एक से बढ़कर एक रंगों से सजे थे विविदता से भरे थे इन आयोजनों की एक खुबसूरती ये भी रही कि इन में रिकार्ड संख्या में युवाओं ने हिस्सा लिया इस दोरान हमारे युवाओं को देश की महान विभूतियों के बारे में बहुत कुछ जानने को मिला पहले कुछ महिनों की भी बात करें तो जन भागीदारी से जुड़े कई दिल्चस्प कारकम देखने को मिले ऐसा ये कारकम था दिव्यांग लेखकों के लिए राइटर मीट का आयोजन इसमें रिकॉर्ड संख्या में लोगों की सहभागिता देखी गई बहीं आन्द प्रदेश के तिरुपती में राष्ट्रिय संस्कृत संब्लन का आयोजन हुआ हम सभी जानते हैं कि हमारे इतिहास में कीलों का फोर्स का कितना महत्व रहा है इसी को दर्साने वाली एक केंपेंग कीले और कहानिया यानि फोर्ट से जुड़ी कहानिया भी लोगों को खुब पसंद आई साथियों आज जब देश में चारों तरफ अमरित महुत्सव की गुंज है 15 अगस्त पास ही है तो देश में एक और बड़े अभ्यान की शुरुआत होने जा रही है शहीद वीर विरांगनाओं को सनमान देने के लिए मेरी माटी मेरा देश अभ्यान शुरू होगा इसके तहट देश भर में हमारे अमर बलिदानियों की स्मृति में अनेक कारकम आयोजित होंगे इन विभूतियों की स्मृति में देश की लाखो ग्राम पंचायतों में विशेश चिलालेग भी स्थापित किये जाएंगे इस अभ्यान के तहट देश भर में अमरित कलस यात्रा भी निकाली जाएगी देश के गाउं गाउं से कौने कौने से पचतर सो कलसों में मिट्टी लेकर ये अमरित कलस यात्रा देश की राजधानी दिल्ली पहुँचेगी ये यात्रा अपने साथ देश की अलग-अलग हिस्सों से पौधे लेकर भी आएगी 75 सो कलस में आई माटी और पौधों से मिलाकर फिर नेशनल बॉर मेमोलेर के समीप अमरित वाटिका का इंद्रिमान किया जाएगा ये अमरित वाटिका एक भारत स्वेष्ट भारत का भी बहुती भव्य प्रतिक बनेगी मैंने पिछले साल लाल के लिए से अगले 25 वर्षों के अमरित काल के लिए पंच प्राण की बात की थी मेरी माटी मेरा देश अभ्यान में हिस्सा लेकर हम इन पंच प्राणों को पुरा करने की सपत भी लेंगे आप सभी देश की पवित्र मिट्टी को हाथ में लेकर शपत लेते हुए अपने सेल्फी को you are.gov.in पर जरूर अप्लोड करें पिछले वर्ष्वतंतरता दिवस के अवसर पर हर गर तिरंगा भ्यान के लिए जज़ा पुरा देश एक साथ आया था वैसे ही हमें इस बार भी फिल से हर गर तिरंगा फैराना है और इस परंप्रा को लगातार आगे बढ़ाना है इन प्रयासों से हमें अपने कर्तवियों का बोध होगा देश की आज़ादी के लिए दिये गए असंख्य बलिदानों का बोध होगा आज़ादी के मुल्य का एसास होगा इसलिए हर देश वासी को इन प्रयासों से जुरूर जुड़ना चाहिए मेरे प्यारे देष वास्यों मन की बात में आज बस इतना ही अब कुछी दिनों में हम 15 आगस्त आजहाधि का ये महान परव का हिस्सा बनेगे देश की आजहाधि के लिए मर मिटने वालों के होग हमेशा याद रखना है हमें उनके सपनों को सच करने के लिए दिन रात महनत करनी है और मन की बात देश वाच्चों की इसी महनत को उनके सामूही प्रयासों को सामने लाने का ही एक माध्यम है अगली बार कुछ नए विश्रों के साथ आप से मुलाकात होगी बहुत दहनवाद नमस्कार प्रधान मंत्री ने आज भी कई महत्वपुन बातों का जिकर किया आज भारतवासी एक दूसरे का हाथ था हम बड़ी सी बड़ी आपदा का सामना कर रहे हैं NTRF के साथ स्थानिय लोगों की भागिदारी के साथ हमने प्राकृतिक आप